जो Presents वापा ज्यान सागर है आपने देखा हुगा सागर अगर फिनारे रहते हैं तो नहों किया होगा उपर बहुत लहरे होती हैं और लहरों के बीच में अगर यह जाता है अगर उसको श्टान करना, लहराना, तैरना नहीं आता ही तो लहने उसे बहा ले जाते हैं, इक सान पुचा देते हैं. लेकिन सागर के गुखी लगाने माने तहराग के होते हैं, जो नीचे जाना जानते हैं, तो मां बड़ी सीतलता, बड़ी स्वांतिता हो करते हैं। रतन लेके आधा है। हम सब योग अभ्यास के दिनर ये प्रेक्टिस करें। कुछ समय हम याम सागर की लहरों में लहराएं। चिंतन को, ननको, पहले अपने आपको खुट नसे और फुसे में ले आओ। योग सुका नहीं है। करें लोग ऐसे बैटें, गर्दन डाने के निचे। पता निकों सा हो जागे है योग में। सुका चेहा। पुसी नहीं, जाहना चलिए। शांति है, अंतर्मकी है। ऐसे नफता है पता निकों यह मारे पुटाएं। यह हो बेगा, इसमें चेहा ही बदर जाए, सुखा हो जाए, अरे अमरीता से, भावा से, प्यार से बाते कर रहे हैं, सनगी से मिलन मना रहे हैं, को मजे से बढ़ो, मस्तो के बढ़ो, और भे बावा की ओकरने लेते, देते, सागर के तले में चले जो, और वो सागर का तला, बिल्पूर सेमिति का सागर है, प्यार का सागर है, पवित्रता का सागर है, और मैं आत्मा उसके अंदर सामाई हुई हूँ, कोई बाही वाकावाण का अभभाव नहीं है, तेकिन दो किरणामने त्क्यान वोगते हैं, तो नाम कान पानी न चला जाए, डेंजर हो जाए, इसने बंद रखते हैं, उते हैं, तो बाई मुकता कि कोई भी बात पेजिन तदमें ना हो, उसके लिए कांपनाग सब बन भी, मिलो को साइडिया से, सागर के तले में चले गए, अब एकदम शांती का, पवित्रता का तहरानों, वो संस्ता को परिवरता है, वो संस्ता को तो जाता है।